बीकॉम पार्ट फर्स्ट के एन एफ के सेकिंड पेपर बिजन्स स्टेटिक्स में हम सांखे के माद्धे स्टेटिस्टिकल एवरेज का चेप्टर का अध्यान कर रहे हैं इस सिपूर के वीडियो में हमने अरित्मेटिक में की गणना किस परकासे की जाएगी के इसके बारे में समझा था आज के इस वीडियो में हम मीडियन की कैलकुलेशन के बारे में अध्यान करेंगे मीडियन जैसे किसका नामी है मद्धे का ये किसी भी समंग श्रेणी या जो वेरियेबल्स हमको दिये गए हैं लगबग बीच का या मद्धिका मुले को हम मद्धिका के नाम से जानते हैं। क्रास्टरं एमुम कावडन के अनुसार उन्हेंने मद्धिका की परिभाशा इस परकार से दीए कि मद्धिका वे मुले है जो एक श्रेणी को इस परकार विवाजिद करता है ताकि आधे या अधिक मद इस मुल्ले के बराबर या कम हो तता आधे या अधिक मद इस मुल्ले के बराबर या अधिक हो इनका कहने का ताथ पर यह है कि जो भी श्रेणी है समंग श्रेणी मद्धिका उसको बीच में से डिवाइट करती है यानि आदे मुले इससे पूर के होते हैं और आदे मुले इसके बात के होते हैं ज्यादा तर ऐसा ही पाया जाता है जब नॉर्मल डिस्टिबूशन होता है तो मद्धी का बिल्कुल बीच का मुले ही होता है So the median is simple measure of central tendency to find the median We arrange the observation in order Median को ग्याद करने के लिए सबसे पूर हमें जो भी observation है उनको एक order में arrange करना पड़ेगा चाहे वो ascending order हो चाहे वो descending order हो From smallest to largest value If there is an odd number of observation अगर हमाएं जो observation दिये गए हैं अगर वो odd number हो तो median जो हम calculate करेंगे वो middle का value यह होगा लेकिन अगर if there is an even number of observation The median is the average of two middle value अगर मालेजी यह ऐसा नहीं हो Even number हो तो हम दो मुल्यों को इस परकार से लेंगे उन दोनों मुल्यों को जोड के उसमें दो का भाग देने पर जो value आएगी वो ही median के लाएगा Median भी तीनों श्रेणियों में individual, discrete और continuous series में ग्याद किया जाएगा हम सबसे पहले individual series में किस परकार से गरना की जाएगी इसके बारे में अधियान करते है Median is equal to size of n plus one object to the item हम ही क्या करना है कि हम यहाँ पर n is a stand for number of item जिते भी number हैं उसमें एक को जोड के उसमें दो का भाग देना है जो भी मुल्य आएगा वो ही median होगा तो उसके लिए जो working हमारी है सबसे पहले arrange the given number in an ascending of their magnitude हमें सबसे पहले जो भी number है उनको ascending और descending order में जमाना है फिर हमें उसके serial number लिख देने है तीसरा if the item identified in even number then median is the full size of size of full item और अकर ऐसा नहीं हो plus 50% of the difference between the size of full and succeeding item कहने का मतलब यह है कि जब वो बीश का मुल्य आएगा तो एक तो वो जो full मुल्य है उसका मुल्य लेंगे उसके बाद वाला जो मुल्य है उन दोनों को जोड़के उसमें दोका भाग देंगे एक simple सी example से हम समझेंगे किस परका से median की घंड़ना की जाती है calculate median from the following data CL नमबर दे रखे हैं 12345678910 इनके marks दे रखे हैं individual series है तो marks हैं 1027 अब यह जो marks हैं आप देख रहे हैं कि यह जम्ह हुए नहीं है median की calculation करने के लिए हमें सबसे पहले एक तो CL नमबर जो दिया गया उसको लिखना है उसके बाद mask को लिखना है तो mask को लिखते वक्त ascending ये descending का ध्यान रखना है हमने इसको ascending order में जमाया है सबसे पहले smallest को लिया है 10 को उसके बाद 12, 15, 18, 20, 24 27, 3 टाइम आया है हमने 27 को 3 टाइम लिखके 30 last में लिख दिया अब median M is equal to size of N plus 1 तो N हमारा 10 है 10 में 1 को जोड़ा 11 11 में 2 का भाग दिया तो जो item हो वो 5.5 है यहाँ पर हम ध्यान रखिए यह 5.5 है तो 5 का जो मुले है उसको लेंगे और 6 के मुले को भी लेके उसमें 2 का भाग देंगे और जो मुले आएगा वो ही हमारा median है तो size of 5.5 item is equal to size of 5 5th item and size of 6th item दोनों को जोड़ना है उसमें 2 का भाग देना है तो हमने 20 plus 24, 44 में 2 का भाग दिया it is 22 हमारा जो median है वो 22 marks है discrete series में आपने देखा कि भई x होते हैं, variable होते हैं साथ-साथ उनकी frequency भी होती है इसमें median calculate करने के लिए हमें नेमर परकास से working करने पड़ेगी सबसे पहले हमें जो भी मुले दिये गए है frequency, उन frequency की community frequency निकालनी है उसके बाद median का item निकालना है n plus 1 public 2 item से ही फिर see in the community frequency the value just greater than मतलब हमें जो भी मुले आया है उसको cumulative frequency में ढूनना है, देखना है और जिसमें उस मुले से ज़्यादा लेकिन उससे ज़्यादा कम मुले जो भी होगा then उसके संबंधिन जो corresponding value of x है वो ही हमारा median है एक example से समझते हैं इसको इनोने का calculate the median from the following data number of members हैं 1, 2, 3, 4, 12 तक frequency दे रखिए 1, 3, 5, 6 उसके बाद अब हमें मद्धी का ग्याद करने के लिए सबसे पहले tabulation x के मुले as it is, उसके बाद frequency को लिखना है, उसके बाद cf जैसे पहले वाले के लिए cf 1 दूसरे के लिए उसमें हम पूरी cumulative frequency हमने ग्याद करी तो it is 60, n is equal to 60 हमें क्या करना है, 60 plus 1 दोनों को जोड के उसमें 2 का भाग देना है तो हमारा जो मुले आएगा वो median 30, 30.5 item आएगा इसको हम cf में देखेंगे तो इससे बाद वाला cf एक तो 25 है और उसके बाद 38 है तो 38 को हमको लेना है 38 के सामने वाला जो मुले है वो ही हमारा median होगा तो उसके सामने वाला मुले जो है वो 6 है तो हमारा इसका जो the cumulative frequency just greater than 13.5 is at 38 and the value of 1 corresponding to 38 is 6 hence the median size is 6 member per family तो इस परकार से हम discrete series में जब गरना करते हैं तो बहुत important चीज यह है कि हमें उसकी community frequency को गयाद करना है और फिर median मुले जो आएगा उसको हमें community frequency में find out करना है उसके सामने वाला जो variable है वो ही हमारा median होगा धन्यवाद